दोस्तों, बजार में 120 रुपे में मिलने वाली चीज को आज घर पर ही बनाई है, सिर्फ 55 रुपे में साथ में, आये दिन बड़ी कंपनियों पर ये आरोप लगाया जा रहा है कि वो अपने प्रोड़क्स में बहुत जादा प्रिजर्वेटिव्स या केमिकल दिला रहे हैं जो कि हमारे हेल्थ के लिए बेनिफिशल नहीं तो क्यों न हम चीजों को घर पर ही बनाएं आईए जाने इन ही बनाने की वोगाइए चीज बनाने के लिए सबसे पहले लेंगे एक लीटर कच्चा दूद्ध ध्यान रहें कि दूद्ध कच्चा ही होना चाहिए अब इसे हम गैस पे 13 से 15 सेकंड के लिए इस तरह से चलाएंगे उगले डालके देखेंगे जब हमें यह बियरेबल लगे तब हम विनेगर डालना स्टार्ट करेंगे विनेगर डालेंगे 5 से 6 टेबल स्पूल और इसे इस प्रकार से चलाएंगे अब देख सकते कि दूद फट रहा है हम इसे पांच मिनिट के लिए ढख के छोड़ दीगे पांच मिनिट बाद अब देख सकते हैं कि दूद का जो भी सॉलिद पाट था वो सब एक जगा एकत्रित हो गया इसे हाथ से इस प्रकार से निकाल ले और इसमें जो पानी है उसे हाथ से इस तरह से दबा दबा के निकाले दोस्तों ये step सबसे important है चीज बनाने के लिए क्योंकि अगर आप दूद पहले से उबाल के रखते हैं और फिर उसे गरम करते हैं उसमें vinegar डालते हैं और उसे इस प्रकार चलाते हैं 5 मिनिट बाद आप देखेंगे कि दूद छेना बन गया वो चीज बन ही नहीं पाएगा आप देख सकते हैं ये एक गलत step है तो इस वज़े से इस बात का हयाल रखें कि दूद कच्चा ही ले अब दूसरा महत्पून step जो हमें ध्यान रखना है वो यह है कि solid part से जितना भी extra पानी है वो हमें निकालना है अब आप हाथ से दबा के निकाले या फिर चल्ली पे छान के निकाले ये आपकी मरसी लेकिन पानी पूरा निकल जाना चाहिए तब ही चीज बन पाएगा हम एक बाउल में गरम पानी लेंगे चुकिए चीज नमकीन होता है डालेंगे इसमें एक टेबल स्पून नमक और इसे इस प्रकार से मिला लेंगे अब इस सॉलिड पाट को हम गरम पानी में इसलिए डालते हैं कि इससे एक्स्ट्रा विनेगर निकल जाए और ये नमकीन भी हो जाए हम एक बाउल में ठंडा पानी लेंगे उसमें कुछ आइस क्यूब्स डालेंगे और इस सॉलिड पार्ट को फिर इस ठंडे पानी में डालेंगे और निकालेंगे और फिर से स्कुइज करेंगे अब अब देख सकते यह चीज तयार हो गया इतनी आसानी से अब हम लेंगे क्लिंग फिल्म और इसे इस प्रकार से इसे टाइट बांध लेंगे दोस्तों चीज का शेप मैंने गोल नहीं लंबा रखा है क्योंकि लंबा चीज काटने में बड़ी आसानी होती है इसे किसी भी एयर टाइट कंटेनर में डाल के छे घंटे के लिए फ्रीज कर लें दोस्तों यह नमक और गरम पानी जिसमें हमने चीज को स्कुज किया था वह इस प्रकार का हो चुका है इसमें हम आटा गुनेंगे और इसकी रोटी होती है सूपर सॉफ्ट और चीजी इसे आप इसी पानी में इस प्रकार से गुन ले आप देख सकते हैं कि यह डोक कितना सही तेयार हुआ है अब छे घंटे बाद यह इस प्रकार का हो चुका है अब आप इसे अपने हिजाब से काट के एक प्लेट में रख ले इस प्रकार से अब ग्रिल्ड पैर में घी लगा ले और इसे इस प्रकार से शेख लें साइट साइट से आप देख सकते हैं चीज किस प्रकार से निकल रहा है अब आप इसे इस प्रकार से कट कर लिए और आप देख सकते हैं कि यह कितना चीजी है इसमें हमने कोई भी एक्स्ट्रा केमिकल नहीं मिलाया नहीं कोई प्रेजर्वेटर यह जितना ही हेल्दी था उतना ही टेस्टी भी था दोस्तों अगर आप मेरे रिसिपीज को पसंद करते हैं तो मेरे चैनल को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें ताकि मैं इस प्रकार के वीडियो आगे भी बना सकूँ धन्यवाद